Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूँ एंड ये जो डिस्कशन रहेगा AIIMS CRE recruitment entrance exam के सिलेबस के रिगार्डिंग रहने वाला है, ठीक है। तो आप सभी को पता है AIIMS CRE का जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कल फर्स्ट ऑफ दिसंबर को क्लोज हो चुका है। बाकी जिनका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस इनकम्प्लीट रह गया है किसी भी वजह से, तो वो अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कल यानी कि तीन दिसंबर शाम को पांच बजे से पहले पहले कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो बेसिक रजिस्ट्रेशन मान लो अगर आपने कर लिया था, रजिस्ट्रेशन आईडी या यूजर आईडी और पासवर्ड अगर आपने जनरेट कर लिया था और उसके बाद आपने आगे कोई भी प्रोसेस नहीं किया और अगर आप अपना फॉर्म कंप्लीट करना चाहते हो, पेमेंट वगैरह कंप्लीट करना चाहते हो, तो कल तक आप कर सकते हो। क्लियर है। तो अभी इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि CRE AIIMS का जो सिलेबस है, बेसिकली हम वो जो डोमेन सब्जेक्ट की बात हो रही है सिलेबस में उसके ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं कि उसकी प्रिपरेशन आप कैसे कर सकते हो वो सिलेबस के बारे में, क्योंकि कुछ भी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन इस ब्रोशर में नहीं दी है, ठीक है। तो वो कैसे आप समझ सकते हो उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको गाइड करने की कोशिश करूंगा, because उसके बारे में किसी को भी कोई भी क्लू नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हो आपका जो एग्जाम है वो एटीन्थ या फिर ट्वेंटी दिसंबर को होगा। तो मतलब ये है कि ज्यादा से ज्यादा आपके पास तैयारी करने के लिए जो है आपके पास 15 डेज का टाइम है। तो 15 डेज के टाइम में कुछ बहुत ज्यादा अच्छी तैयारी नहीं हो सकती, जिसने मतलब ये है कि आपको मेन जो फोकस है वो ये करना पड़ेगा कि जो चीजें आपको पता है कि ये चीज कंफर्म आनी है उस पर पहले आपको फोकस करना चाहिए, ठीक है। तो मुश्किल से पंद्रह दिन का समय है एंड इस पंद्रह दिन के टाइम में आप कैसे प्रिपरेशन कर सकते हो, क्या डोमेन सब्जेक्ट का सिलेबस पढ़ना चाहिए, हर पोस्ट के लिए क्या क्या सिलेबस रहेगा, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस यहाँ पर करते हैं। तो एडमिट कार्ड जो है वो ट्वेल्थ दिसंबर को आ जाएगा, जब आएगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। और बाकी जिसका कुछ भी फॉर्म में गलती हो गई है वो करेक्शन भी कर सकते हैं, करेक्शन की जब विंडो ओपन होगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। और बाकी जितनी भी इसके रिगार्डिंग डिटेल्स होंगी फ्यूचर में जो भी कुछ होगा तो उसके रिगार्डिंग सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ठीक है। तो यहां पर आप सिलेबस देख सकते हो, एग्जाम पैटर्न जो है इसमें आपके दो पेपर होंगे। इसमें लिखा था कि examination will be conducted in two parts. पहला आपका जनरल पेपर होगा और दूसरा जो होगा वो आपका domain specific as per following detail. तो जनरल पेपर में आपके 45 मिनट्स में आपको 40 एमसीक्यू करने होंगे। इसमें आपके 10 एमसीक्यू जो है वो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग यानी कि जीआईआर के होंगे। दूसरे जो 10 एमसीक्यूज हैं वो आपके जनरल अवेयरनेस और नॉलेज ऑफ कंप्यूटर के बारे में होंगे। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से रिलेटेड आपके 10 एमसीक्यूज होंगे और इंग्लिश या हिंदी लैंग्वेज और उसका कंप्रहेंशन होगा 10 एमसीक्यू का, ठीक है। तो अब ये जो इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज लिखा है इसका मतलब ये है कि हो सकता है पेपर में आपके पास दोनों हो एंड मोस्ट प्रोबेबली आपको उसमें से एक अटेम्प्ट करना होगा, या तो इंग्लिश वाला पार्ट अटेम्प्ट करना होगा या फिर हिंदी वाला पार्ट अटेम्प्ट करना होगा। तो ये जो सिलेबस है ये सभी पोस्ट के लिए कॉमन रहेगा, मतलब कोई भी पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है तो उसमें जब आप एग्जाम दोगे तो ये जो जनरल पेपर है ये सभी पोस्ट को देना पड़ेगा, सभी पोस्ट के एप्लीकेंट्स को यहाँ पर इसमें अपीयर होना पड़ेगा।
ठीक है। तो 40 मार्क्स का है, 45 मिनट्स में करना होगा और 40 ही क्वेश्चंस रहेंगे। तो लेवल देखो बहुत ज्यादा कुछ हाई नहीं होगा, क्योंकि 45 मिनट्स में आपको 40 क्वेश्चंस करने को दिए जा रहे हैं। इसका मतलब बहुत ज्यादा कुछ यहाँ पर कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस नहीं होंगे। बस ये है कि आपको थोड़ा जल्दी करना होगा और जितना अच्छे से आप कर पाओ उतना ज्यादा बढ़िया है। तो इस पर मैं डिस्कशन अपनी, अपनी अपकमिंग वीडियोस में करूंगा कि इसको आप कैसे तैयार कर सकते हो, क्या-क्या टॉपिक्स इनमें इंपॉर्टेंट है। अभी हमारा जो फोकस है इस वीडियो में वो ये है कि, अ, डोमेन सब्जेक्ट के बारे में हम लोग यहाँ पर बात कर लें, ठीक है। तो अब सेकंड जो पेपर है वो है यहाँ पर डोमेन स्पेसिफिक का, जिसकी ड्यूरेशन भी 45 मिनट्स होगी और इसके लिए भी आपको 40 एमसीक्यू दिए जाएंगे, इन 40 एमसीक्यू में आपको अटेम्प्ट होना होगा। और एक चीज यहाँ पर देखो, ये सभी लोग ध्यान रखना कि यहाँ पर कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए क्वेश्चंस आप जो है सभी के सभी अटेम्प्ट करें, ठीक है, ताकि ज्यादा से ज्यादा पॉसिबिलिटी हो आपके मार्क्स इंक्रीज होने की। तो क्वेश्चंस को बिल्कुल भी छोड़कर वहां पर ना आए, क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो अगर आपका क्वेश्चन का आंसर गलत भी आप अटेम्प्ट कर, कर देते हो तो आपका उसमें कोई भी नुकसान नहीं होगा, लेकिन अगर वो तुक्का लग जाता है सही तो सही होगा, तो आपको प्लस वन मार्क्स यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे सही बात यहाँ पर यह है, तो आपको कोई भी क्वेश्चन यहाँ पर छोड़ना नहीं है, बाकी जो भी बचते हैं तो आप उसमें कोई भी एक ऑप्शन जो है सभी में लगा देना, ठीक है। तो अब यहां पर देखो, ये जो डोमेन स्पेसिफिक वाला है, यहां पर ये इसके बारे में लिखा है, The syllabus will be in accordance with education, qualification and experience that is essential or desirable as mentioned in the advertisement as applicable. तो इन्होंने यहाँ पर सिर्फ इतनी लाइन लिखी है डोमेन स्पेसिफिक के बारे में कि आपका जो सिलेबस होगा वो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बेसिस पर होगा या फिर एक्सपीरियंस के बेसिस पे होगा जो कि आपसे एसेंशियल मांगा गया है पोस्ट, पोस्ट के लिए, या फिर डिजायरेबल एक्सपीरियंस जो मांगा गया है, ठीक है। तो बस इसी पॉइंट को आपने नोट करना है, because मैंने AIIMS को जो है मेल करके भी पूछ लिया है और AIIMS में जो आप देखोगे ना, जब आप लॉगिन करते हो तो लॉगिन करने के बाद डैशबोर्ड पर आपके वहां पर रेज अ क्वेरी का ऑप्शन आता है। तो 3 दिन पहले मैंने वहां पर भी इस चीज के लिए मैसेज किया था कि डोमेन सब्जेक्ट के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, तो आप कुछ भी डिटेल इसके बारे में दे दो, तो अभी तक उसका कोई भी रिप्लाई नहीं आया। तो आप भी ट्राई करना चाहते हो, raise a query option use करना चाहते हो इसके लिए तो कर सकते हो, बट मुझे पता है कोई भी इतना खास रिस्पॉन्स आएगा नहीं जिसके आप, जिससे आपको कोई सेटिस्फेक्शन यहाँ पर मिल पाए, ठीक है। तो यहाँ पर देखो करना क्या है, पहली चीज तो ये है कि जो जनरल पेपर है उसकी तैयारी आप बहुत अच्छे से करो, ठीक है। और दूसरा जो आपका डोमेन स्पेसिफिक रह जाता है, अब इसमें प्रॉब्लम क्या है, देखो डोमेन स्पेसिफिक में ये पूछा बोला गया है कि आपका जो है जो भी आपका फील्ड है या प्रोफेशन है उसके रिगार्डिंग आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, या फिर जो आपका एक्सपीरियंस मांगा गया है किसी भी पर्टिकुलर पोस्ट के लिए तो उससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब यहाँ पर एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। जैसे बहुत सारे कैंडिडेट्स का डाउट है कि भाई एलडीसी में क्या पूछा जाएगा या जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर है उसके लिए क्या पूछा जाएगा, ठीक है। <clears throat> तो जैसे सपोज फर्स्ट जो यहाँ पर पोस्ट थी असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, यहां पर जब आप देखोगे तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन में इन्होंने बोला है कि भाई डिग्री वगैरह होनी चाहिए आपके पास। अब डिग्री किसी भी फील्ड से हो सकती है, इसके बारे में कोई भी इन्होंने स्पेसिफाई कुछ भी नहीं करा है। उसके बाद डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में लिखा है कि एमबीए होना चाहिए या फिर पीजी डिप्लोमा होना चाहिए, अगर होता है तो अच्छी बात है, नहीं होगा तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी गवर्नमेंट रूल्स रेगुलेशंस के बारे में आपको पता होना चाहिए और कंप्यूटर से रिलेटेड प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए। तो बस आप ये क्वालिफिकेशन वाले सेक्शन पे फोकस करो, जो भी आपको यहाँ पर पोस्ट आपने जिसके लिए भी अप्लाई करा है। अब जैसे इन्होंने बोला है कि प्रोफिशिएंसी इन कंप्यूटर होना चाहिए आपके पास, तो भाई कंप्यूटर के बारे में आप जितनी नॉलेज पढ़ सकते हो उतनी नॉलेज जो है आप लेकर जाओ। मे बी हो सकता है कि आपके डोमेन पेपर में कंप्यूटर से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस वहां पर देखने को मिले, ठीक है। दूसरी चीज उन्होंने क्या लिखी है कि गवर्नमेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस की आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो गवर्नमेंट रूल्स रेगुलेशंस के बारे में देख लो, जैसे भी ये जैसे असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर है तो एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट से रिलेटेड यहां पर आपको जो है जॉब दी जाएगी। तो एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, ठीक है, आप यूट्यूब पे सर्च करो, आप गूगल पे सर्च करो, या फिर आप क्या कर सकते हो, चैट जीपीटी का यूज कर सकते हो, ठीक है। चैट जीपीटी का यूज अगर आपको नहीं करना आता तो यूट्यूब पे सर्च कर लेना कैसे यूज करते हैं, तो चैट जीपीटी वगैरह से पूछ सकते हो यह बात कि एडमिनिस्ट्रेशन में क्या क्या रूल्स और रेगुलेशन फॉलो किए जाते हैं, तो हो सकता है कि वहां से आपको अप्रोप्रिएट आंसर्स इसके मिल जाए। तो इस तरीके से आपको ये जो सेक्शन दिया है क्वालिफिकेशन वाला, इससे आप जो है इसका जो भी निचोड़ है वो आप निकालो कि भाई इस पर्टिकुलर सेक्शन से क्या क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है। Because जिस लेवल पर आप हो आपके साथ वाले भी उसी लेवल पर है, उनको भी नहीं पता कि एग्जैक्टली इसमें क्या पूछा जाएगा, बट अपनी तरफ से जो आप एफर्ट कर सकते हो वो इसी तरीके से कर सकते हो, ठीक है। बाकी मैक्सिमम जो आपको टाइम देना है वो अपने जनरल पेपर पे देना है, because general paper का सिलेबस आपको कंफर्म पता है, तो उसके बारे में मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा कि कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है, रीजनिंग वगैरह में क्या पूछा जाएगा और जीके वगैरह में क्या चीज आएंगे, उस पर मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा, ठीक है। बाकी डोमेन पेपर में जो आपकी क्वालिफिकेशन है उसको सही से ऑब्जर्व करो, ऑब्जर्व करने के बाद देखो कि भाई क्या क्या चीजें यहां पर पूछी जा सकती हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। जैसे ये डाइटिशियन की पोस्ट है, तो डाइटिशियन में तो पता ही है भाई यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन मांगी है कि एमएससी फूड एंड न्यूट्रिशन से आपका होना चाहिए, तो भाई सब्जेक्ट डोमेन का जो पेपर रहेगा उसमें फूड एंड न्यूट्रिशन से रिलेटेड ही क्वेश्चंस रहेंगे, तो ऐसी पोस्ट के लिए तो सब चीजें क्लियर हैं, ठीक है। अब जैसे मान लो यहाँ पर असिस्टेंट इंजीनियर लिखा है, तो यहाँ पर लिखा है कि भाई ग्रेजुएशन आपका मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में होना चाहिए, तो इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग से यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। ये हो गया। सिविल का इंजीनियर है तो सिविल से सिविल इंजीनियरिंग के क्वेश्चंस होंगे, तो ये वैकेंसीज के बारे में तो आपको पता है। अब जैसे मान लो ये स्टोर ऑफिसर है, ठीक है, तो यहां पर भी आपसे डिग्री मांगी है और दूसरी क्वालिफिकेशन में लिखी है पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री या फिर डिप्लोमा इन मटीरियल मैनेजमेंट। अब ये मटीरियल मैनेजमेंट जो आपको टर्म दिख रहा है, मटीरियल मैनेजमेंट से रिलेटेड चीजें आप पढ़ सकते हो। चैट जीपीटी पर सर्च कर लो, गूगल पे सर्च कर लो या फिर यूट्यूब पे सर्च कर लो, मटेरियल मैनेजमेंट कैसे होता है, क्या क्या उसके रूल्स होते हैं, क्या क्या प्रोसीजर होते हैं, ठीक है, क्या क्या थ्योरीज हैं उसकी, ये सारी चीजें आप अपने खुद से पढ़ सकते हो। तो बस यही एक ऑप्शन है जो आप अपनी तरफ से जो है मतलब यहां पर इस्तेमाल कर सकते हो सिलेबस को ढूंढने के लिए, ठीक है।
अब ये वाली पोस्ट भी देखो, ये वाली क्या है, बीएससी डिग्री आपको स्पीच एंड हियरिंग में चाहिए तो वो कोर्स से ही पूछा जाएगा। ऑडियोलॉजिस्ट में भी वही है, बायोमेडिकल इंजीनियर, ये सारी प्रोफेशनल पोस्ट हैं, तो इनके प्रोफेशनल फील्ड से ही ये क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब कैशियर की यहाँ पर वैकेंसी दी तो कैशियर में आप देखोगे क्वालिफिकेशन में क्या लिखा है, डिग्री लिखी है, उसके बाद दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए अकाउंट्स का आपको हैंडल करने के लिए, तो अकाउंट्स के आप रूल्स वगैरह पढ़ सकते हो, अकाउंट्स को कैसे हैंडल किया जाता है, क्या क्या चीजें वहां पर आपको करनी होती है, इन सब के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। नहीं है तो आप पढ़ लो उसके बारे में। और प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए कंप्यूटर एप्लीकेशन में, तो कंप्यूटर के बारे में ज्यादा से ज्यादा पढ़ो, ठीक है। तो कंप्यूटर देखो जिसमें भी लिखा है कि भाई कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए आपको, कंप्यूटर बहुत अच्छे से पढ़ के जाना, क्योंकि हो सकता है डोमेन पेपर में आपके पास कंप्यूटर ही कंप्यूटर के क्वेश्चंस देखने को मिले। और दूसरी चीज देखो, ये भी कुछ बच्चे बोल रहे थे कि क्या पता है एलडीसी वगैरह जो पोस्ट है, लोअर डिवीजन क्लर्क, यहां पर सब्जेक्ट डोमेन का पेपर हो ही ना, तो ऐसा हो भी सकता है नहीं भी, इसके बारे में कोई श्योरिटी नहीं है। बट आप अपनी तरफ से पूरी कोशिश ये करो कि क्वालिफिकेशन में जो जो चीजें मांगी गई हैं उस फील्ड से रिलेटेड या उस टॉपिक से रिलेटेड सारी रिसर्च करके आप जाओ, ठीक है। तो ये कैशियर के बारे में बता दिया। चीफ कैशियर में भी वही लिखा है, जैसे ग्रेजुएशन इन कॉमर्स, तो कॉमर्स फील्ड से जो रहेगा उसको ये सारी चीजें पता होंगी, उसी फील्ड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। उसी तरीके से मेडिकल रिकॉर्ड है, तो मेडिकल रिकॉर्ड से रिलेटेड जितने भी रूल्स रेगुलेशन हैं ये इस पर क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो अब आगे चलते हैं और वैकेंसी देखते हैं, ठीक है, जिसमें आपको डाउट हो सकता है। ये माइक्रोबायोलॉजी है, रेडियोग्राफी, तो इनके फील्ड से क्वेश्चन होंगे। और फिर हाइजीनिस्ट से रिलेटेड है फील्ड, तो डाइटिशियन हो गया, ये सारी प्रोफेशनल पोस्ट हैं, ठीक है। डायसेक्शन हॉल अटेंडेंट, तो यहाँ पर डायसेक्शन से रिलेटेड रूल्स वगैरह पूछे जाएंगे, ठीक है, क्या क्या गवर्नमेंट के रूल्स है, डायसेक्शन किस चीजों का किया जा सकता है, इस टाइप के क्वेश्चन हो गए, ठीक है। अब यहाँ ड्राइवर से रिलेटेड, ड्राइवर की अगर कोई पोस्ट ने किसी ने अप्लाई करा है तो देखो यहाँ पर ये बोला है कि भाई आपका टेंथ पास होना चाहिए, ठीक है, एलएमवी एचएमवी के कॉमर्शियल लाइसेंस होना चाहिए। तो ड्राइवर से भाई क्या ही पूछ सकते हैं सब्जेक्ट डोमेन पेपर में, यही पूछेंगे, ट्रैफिक रूल्स के बारे में पूछेंगे, तो उन्हें ट्रैफिक रूल्स के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है ना। ट्रैफिक रूल्स जितने भी होते हैं, लाइट्स का क्या क्या मतलब होता है, ट्रैफिक लाइट्स का क्या मतलब होता है, इस वाले सिंबल का क्या मतलब होता है, इस वाले साइन का क्या मतलब होता है, इस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। तो यही सारी चीजें हैं, मतलब क्वालिफिकेशन के बेसिस पर आप यहां पर थोड़ा सा सोच लो, थोड़ा सा दिमाग लगा लो, आपको पता लग जाएगा कि सब्जेक्ट डोमेन में किस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। तो अब एक बार एलडीसी की पोस्ट पर चल लेते हैं, because उसके रिगार्डिंग सबसे ज्यादा सबका डाउट है। गैस पंप मैकेनिक, ये सब प्रोफेशनल, ये मतलब प्रोफेशनल कोर्सेज ही हैं या प्रोफेशनल फील्ड है, तो इनके फील्ड से ही क्वेश्चंस होंगे। हिंदी ऑफिसर, सोशल साइकोलॉजिस्ट, उसके बाद ये हॉस्पिटल अटेंडेंट ग्रेड टू, ठीक है। यहां पर जैसे क्या है, आपसे मैट्रिकुलेशन मतलब टेंथ पास मांगा गया है और सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए आपका हॉस्पिटल सर्विसेज में। तो यहां पर जो है आपका डिजायरेबल क्या लिखा है कि वर्किंग आप, आप आपने जो है काम किया हो किसी भी हॉस्पिटल में, तो यहां पर आपके सब्जेक्ट डोमेन में हॉस्पिटल वर्किंग से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है, कि हॉस्पिटल का जो आपका इंफ्रास्ट्रक्चर होता है वो किस तरीके से होता है, इमरजेंसी वाला जो सेक्शन होता है वो किधर होना चाहिए, इमरजेंसी में क्या क्या चीजें अवेलेबल होनी चाहिए, जैसे ऑक्सीजन सिलेंडर हो गया या जो भी चीजें मतलब देनी होती है, ठीक है, या फिर सीपीआर वगैरह देना है तो उसका अरेंजमेंट होना चाहिए। तो इस टाइप के क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जा सकते हैं। या मान लो हॉस्पिटल के अंदर जो अलग अलग कलर्स के डस्टबिन होते हैं उनका क्या मतलब होता है, तो इस टाइप के सब्जेक्ट डोमेन में क्वेश्चंस हो सकते हैं। तो बस ऐसे ही थोड़ा सा दिमाग लगाओ, आपको पता लग जाएगा सब्जेक्ट डोमेन में क्या क्या पॉसिबिलिटी है क्वेश्चन आने की।
अभी अकाउंटेंट की वैकेंसी उन्हीं के फील्ड से पूछा जाएगा। अब यहाँ पर आ गया लोअर डिवीजन क्लर्क, ठीक है, एलडीसी की पोस्ट। देखो यहाँ पर क्या लिखा है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, ट्वेल्थ क्लास आपने पास किया हो किसी भी बोर्ड या यूनिवर्सिटी से, उसके बाद आपका एक स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर लिखा है स्किल टेस्ट, तो देखो यहाँ पर एग्जाम कंप्लीट होने के बाद जब आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा और उसमें आपकी अच्छी मेरिट होगी तो उन्हीं उसी के बेसिस पे जितने कैंडिडेट्स ने मतलब वहां पर मेरिट में आए होंगे उनको वहां पर स्किल टेस्ट में बुलाया जाएगा, ठीक है। उसके बाद डिजायरेबल में देखो फिर से यहाँ पर लिखा है बेसिक कंप्यूटर लिटरेसी। तो कंप्यूटर लिटरेसी यहाँ पर अगर आपके डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में लिखा है, इसका मतलब कंप्यूटर से ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो एलडीसी की पोस्ट के लिए जिस जिसने यहाँ पर फॉर्म फिल करा है वो कंप्यूटर के बारे में जितनी नॉलेज ले सकता है इन पंद्रह दिन में, मतलब कंप्यूटर और साथ में जो आपका जनरल पेपर है, बस इतनी तैयारी कर लो आप, ठीक है। तो कंप्यूटर फील्ड से ही रिलेटेड आपके क्वेश्चंस होंगे। मेमोरीज हो गई कंप्यूटर की, ठीक है, secondary memory, primary memory, hard disk, ये सब क्या क्या चीजें होती हैं, सीपीयू क्या होता है, उसके अंदर क्या क्या वर्किंग होती है, क्या क्या प्रोसेसिंग होती है, क्या क्या ऑपरेशन होते हैं, ये सारी चीजें आप पढ़ लो। तो कंप्यूटर के बारे में हो गया, IT field के बारे में हो गया, इस इन सब चीजों के बारे में आप पढ़ सकते हो, ठीक है, बेसिक बेसिक चीजें। तो यूट्यूब पे सर्च कर लो, ढेरों हजारों वीडियो मिल जाएंगी इनके बारे में, ठीक है। या फिर एक काम ये भी कर सकते हो, लूसेंट की एक बुक आती है लूसेंट जीके की, उसमें भी जो कंप्यूटर वाला सेक्शन दिया है वो भी काफी ठीक ठाक है, तो उसको भी एक बार रीड आउट कर सकते हो, ठीक है। तो ये एलडीसी की पोस्ट के बारे में हो गया जिसका सभी को डाउट था मैक्सिमम। और अब जैसे जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर है, इसका भी एक डाउट था, तो यहां पर भी देखो उन्होंने डिग्री मांगा, उसके साथ साथ प्रोफिशिएंसी इन कंप्यूटर, तो आप लोग भी जो है कंप्यूटर पढ़ के जाए जिन्होंने इस पोस्ट के लिए अप्लाई करा है। तो बस आपको कुछ नहीं करना है, क्वालिफिकेशन पे ध्यान दो, उसी से आपको पता लग जाएगा भाई किस टाइप के जो क्वेश्चन हैं वो आपके यहाँ पर डोमेन पेपर में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। फिर ये इंजीनियरिंग की वैकेंसी, तो उनके फील्ड से रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बाकी ऐसी और शायद कोई वैकेंसी मेरे हिसाब से नहीं होगी जो जनरल वैकेंसी होगी, ठीक है। और अब ये जैसे रिसेप्शन ऑफिसर है तो इसमें ये बोला है कि भाई आपके पास डिग्री होनी चाहिए, उसके बाद डिप्लोमा होना चाहिए जर्नलिज्म और पब्लिक रिलेशन में। फिर ये लिखा है कि एक्सपीरियंस होना चाहिए पब्लिक रिलेशन में और पर्सनल कंप्यूटर पे काम करना आना चाहिए। तो पर्सनल कंप्यूटर पे काम करना चाहिए आना चाहिए, इससे पता लग गया कि आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए, तो कंप्यूटर के क्वेश्चन आ सकते हैं सब्जेक्ट डोमेन पेपर में। और दूसरी चीज ये लिखी है कि पब्लिक रिलेशंस के बारे में आपको नॉलेज हो, तो पब्लिक रिलेशंस मतलब एमबीए वगैरह में होता है ये पब्लिक रिलेशन, तो उसके जो भी टॉपिक्स हैं उनकी जो जो थ्योरीज हैं वो आप पढ़ सकते हो पब्लिक रिलेशन मैनेजमेंट के बारे में, ठीक है। तो ऐसे ही आपको थोड़ा सा यहाँ पर मतलब सर्च करना है इसके बारे में कि किस टाइप के जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। अब ये स्टोर कीपर के बारे में फिर से यहाँ पर मटेरियल मैनेजमेंट के बारे में लिखा है, तो मटेरियल मैनेजमेंट की सारी चीजें पढ़ लो, मटेरियल मैनेजमेंट क्या होता है, क्या क्या मेथड होते हैं, चैट जीपीटी का बहुत अच्छे से यहाँ पर यूज किया जा सकता है, ठीक है। तो मैंने आपको बता भी दिया कि टॉपिक आप ढूंढ कैसे सकते हो, अगर आपको गूगल पे नहीं मिलता है, यूट्यूब पे नहीं मिलता, सीधे जाके चैट जीपीटी से पूछ लो, ठीक है। अब ये हाउस कीपर्स हैं तो इसमें भी लिखा है कि जूनियर वार्डन का आपके पास टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, मतलब जूनियर वार्डन, तो वार्डन से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, तो वार्डन का क्या क्या रोल होता है, क्या क्या काम होता है, ठीक है। वार्डन के बारे में आप कई सारी चीजें पढ़ सकते हो, उससे रिलेटेड में भी आपसे सब्जेक्ट डोमेन में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो I hope आपको यहां तक जो है अब आइडिया लग चुका होगा। अगर आपको अपना सब्जेक्ट डोमेन नहीं पता चल पा रहा है कि सिलेबस क्या रहेगा, तो अब I hope कि आपको ये सारी चीजें थोड़ी थोड़ी पता लग गई होंगी कि अपने सब्जेक्ट डोमेन की तैयारी आप कैसे कर सकते हो, ठीक है। तो बस मेरे को इतना ही हिंट देना था। I hope अगर आप ये समझ गए हो और आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, और बाकी अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। और इसके बाद मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड कर दूंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि जनरल पेपर की तैयारी आप कैसे कर सकते हो, कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है, क्या क्या रिसोर्सेज हैं उसके, तो इन फिफ्टीन डेज को आप किस तरीके से यूटिलाइज कर सकते हो सो that कि आपके यहाँ पर अच्छे मार्क्स आ पाए इस एग्जाम में, ठीक है। और बाकी कोई डाउट हो तो वो भी कमेंट सेक्शन में बता देना, और आपके जो भी बैचमेट्स अगर हैं जिन्होंने इसके लिए अप्लाई करा है तो उनको भी ये वीडियो शेयर कर सकते हो। Okay, so thank you and have a nice day.